और तमाम राक्षेसों का बत किया, धुम्र का, वियोचन का, और तमाम उन असुरी शक्षियों का जो हमारे जीवर में असांसी फैलाती हैं, उनका बत किया, और आज देतायुक से लेकर अब तक भगवान राम, भगवान राम के विचार धाला को मानने वाले, रावन का मत कर रहे हैं, मित्रों दोस्तों, मैं केवल दो बाते करेंगा, लंबी चोड़ी बात नहीं क्योंकि, रावन को हमने तहा करना है, इसलिए इस बाद कहना चाहता हूँ कि राम चैत्र मानस सांस लोग सब पढ़ते होंगे, राम चैत्र मानस में जब आप लंगा कान कर तो लंका कान में कैसी स्थिति आती है, जब राम और रावन आवने सांसे होते हैं, तो उस समय विभीशन के मन में शक्ता आती है, और वो भगवादान से पोते हैं कि राम, रावन रती है, उसके पास मायावी रत है, उसके पास आस्त्र हैं, शस्त्र हैं, उसके पास बड़ बड़े बड़े कुम्ब करन जैसे योगता है और है राम तुम पेदर हो तुम्हारे पास रस नहीं है तुम्हारे पास बहुत बड़े बड़े अस्तर शस्तर